भारत सरकार के द्वारा लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए इस बार दिवाली पर बोनस के साथ साथ एक और बड़ी घोषणा की गई है। North east region, Jammu Kashmir, Ladakh और अंडमान के लिए ltc का जो विशेष पैकेज था, वो 25 सितंबर 2022 को समाप्त हो गया था और इस स्कीम के एक्सटेंशन के ऑर्डर का सभी सरकारी कर्मचारी बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे। इसके संबंध में भारत सरकार के department of personnel and training यानी कि डीओपीटी ने 11 अक्टूबर 2022 को एक ओएम इशू किया है, जिसके माध्यम से north east region, Jammu Kashmir, Ladakh और अंडमान के लिए ltc के स्पेशल पैकेज को 25 सितंबर 2022 से आगे एक्सटेंड करने की घोषणा की गई है। आज की इस video में इस ओएम में दी गई टर्म एंड कंडीशंस के बारे में चर्चा करेंगे। जिन कर्मचारियों को सरकारी सेवा में अभी सात आठ साल ही हुए हैं, उन कर्मचारियों के लिए इस स्कीम में विशेष सुविधाएं दी गई हैं। इन सभी पॉइंट्स को जानने के लिए इस video में आखिर तक बने रहें। आइए शुरू करते हैं। इस ओएम के पहले पॉइंट में बताया गया है कि north east region, Jammu Kashmir, Ladakh और अंडमान के लिए ltc की स्पेशल स्कीम को 26 सितंबर 2022 से लेकर के 25 सितंबर 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। इसके दूसरे पॉइंट में दिया गया है कि ltc के लिए स्पेशल डिस्पेंसेशन स्कीम में जो टर्म एंड कंडीशंस लागू होंगी वो इस प्रकार से हैं। इसके पहले पॉइंट में दिया गया है कि सभी एलिजिबल सरकारी कर्मचारी चार साल के एक ब्लॉक पीरियड में अपनी एक hometown ltc का कन्वर्जन नॉर्थ ईस्ट रीजन या अंडमान या जम्मू कश्मीर या लद्दाख में किसी एक प्लेस को विजिट करने के लिए ltc के रूप में अवेल कर सकते हैं। इसके दूसरे पॉइंट में दिया गया है कि ऐसे सरकारी कर्मचारी जिनका होम टाउन और हेडक्वार्टर या प्लेस ऑफ पोस्टिंग एक ही जगह पर है, ऐसे कर्मचारी hometown LTC के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। इसलिए इन कर्मचारियों को किसी hometown LTC का कन्वर्जन अलाउ नहीं किया गया है। इसके तीसरे पॉइंट में दिया गया है कि ऐसे सरकारी कर्मचारी जिनका home town north east region या अंडमान या जम्मू कश्मीर या लद्दाख में किसी जगह पर है, ऐसे सरकारी कर्मचारियों को भी ltc की इस स्पेशल स्कीम में hometown LTC के कन्वर्जन को अलाउ किया गया है। यहाँ पर खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसे कर्मचारी अपने होम टाउन वाले रीजन को छोड़कर बाकी के तीन रीजन में से किसी प्लेस को विजिट करने के लिए ही अपनी hometown LTC का कन्वर्जन कर सकते हैं।
इसके चौथे पॉइंट में बताया गया है कि सरकारी सेवा में आने वाले नए कर्मचारियों को चार साल के एक ब्लॉक ईयर में तीन hometown ltc प्रदान की गई हैं। ये कर्मचारी नॉर्थ ईस्ट रीजन या अंडमान या जम्मू कश्मीर या लद्दाख के किसी प्लेस को विजिट करने के लिए अपनी तीन hometown ltc में से किसी एक hometown ltc का कन्वर्जन कर सकते हैं। यहाँ पर खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसे कर्मचारियों को चार साल के एक ब्लॉक ईयर में जम्मू कश्मीर या लद्दाख के किसी जगह को विजिट करने के लिए एक एडिशनल hometown ltc के कन्वर्जन को अलाउ किया गया है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे कर्मचारी अपनी तीन hometown ltc में से दो hometown ltc का कन्वर्जन special dispensation scheme के लिए कर सकते हैं, लेकिन उनमें से एक कन्वर्जन जम्मू कश्मीर या लद्दाख के किसी प्लेस को विजिट करने के लिए होना चाहिए। सरकारी सेवा में आने वाले नए कर्मचारियों के लिए ltc ke niyamon के संबंध में एक video को पहले ही अपलोड किया जा चुका है। इस video का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां से आप इस video को देख सकते हैं। इसके पॉइंट पाँच में बताया गया है कि ऐसे सभी सरकारी कर्मचारी जो ltc के लिए एयर ट्रेवल के एंटाइटल्ड हैं, वो अपने हेडक्वार्टर से एयर ट्रेवल की अपनी एंटाइटल्ड क्लास में किसी भी एयरलाइन से ltc की इस स्पेशल स्कीम को अवेल कर सकते हैं। इस संबंध में डीओपीटी के उनतीस अगस्त 2022 के ऑफिस मेमोरेंडम में टर्म एंड कंडीशंस दी गई हैं। डीओपीटी के इस ऑफिस मेमोरेंडम की टर्म एंड कंडीशंस के संबंध में एक video को अपलोड किया जा चुका है। इस video का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां से आप इस video को देख सकते हैं। इसके पॉइंट सिक्स में बताया गया है कि ऐसे सरकारी कर्मचारी जो ltc के लिए एयर ट्रेवल के एंटाइटल्ड नहीं हैं, ऐसे कर्मचारियों को भी किसी भी एयरलाइन से इकोनॉमी क्लास में एयर ट्रेवल के लिए अलाउ किया गया है। इसके संबंध में डीओपीटी के उनतीस अगस्त 2022 के ऑफिस मेमोरेंडम में टर्म एंड कंडीशंस दी गई हैं। यहाँ पर खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसे कर्मचारियों को नीचे दिए गए स्थानों के लिए ही एयर ट्रेवल को अलाउ किया गया है। इसमें पहला है कोलकाता या गुवाहाटी से नॉर्थ ईस्ट रीजन की किसी जगह तक, दूसरा है कोलकाता या चेन्नई या विशाखापट्टनम से पोर्ट ब्लेयर तक, और तीसरा है दिल्ली या अमृतसर से जम्मू कश्मीर या लद्दाख की किसी जगह तक। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसे सरकारी कर्मचारी जो ltc के लिए एयर ट्रेवल के एंटाइटल्ड नहीं हैं, उनकी हेडक्वार्टर से लेकर के कोलकाता या गुवाहाटी या चेन्नई या विशाखापट्टनम या दिल्ली या अमृतसर तक की यात्रा को उनकी ltc के एंटाइटलमेंट के अकॉर्डिंग रेस्ट्रिक्ट किया जाएगा।
इसके पॉइंट सात में बताया गया है कि सरकारी कर्मचारियों को north east region, Jammu Kashmir, Ladakh और अंडमान के लिए एनीवेयर इन इंडिया LTC, जिसे all india ltc भी कहते हैं, या hometown ltc के कन्वर्जन दोनों ही प्रकार की ltc के लिए एयर ट्रेवल को अलाउ किया गया है। इसके पॉइंट आठ में बताया गया है कि जो सरकारी कर्मचारी ltc के लिए एयर ट्रेवल के एंटाइटल्ड नहीं है, ऐसे कर्मचारी अपने हेडक्वार्टर से सीधे नॉर्थ ईस्ट रीजन या अंडमान या जम्मू कश्मीर या लद्दाख के किसी स्थान के लिए किसी भी एयरलाइन से इकोनॉमी क्लास में एयर ट्रेवल के लिए अलाउ किए गए हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसी स्थिति में कर्मचारियों के LTC के रिम्बर्समेंट के क्लेम को डीओपीटी के 29 अगस्त 2022 के ओएम में दी गई कंडीशंस के आधार पर ही पास किया जाएगा। इसके पॉइंट नाइन में बताया गया है कि ऑथराइज्ड ट्रैवल एजेंट के माध्यम से एयर टिकट की booking, best available fare, time slots, advance और रिम्बर्समेंट के संबंध में डीओपीटी के 29 अगस्त 2022 के ओएम में जो दिशा निर्देश दिए गए हैं, वो सभी दिशा निर्देश LTC की इस special dispensation scheme पर भी लागू होंगे। इस ओएम के पॉइंट नंबर तीन में बताया गया है कि सभी कार्यालय अपने कर्मचारियों को यह बात संज्ञान में ला दें कि LTC के किसी भी मिसयूज को सीरियसली देखा जाएगा और इसके लिए कर्मचारियों के खिलाफ नियमों के अंतर्गत कार्यवाही की जाएगी। इसी पॉइंट में आगे बताया गया है कि LTC के किसी भी प्रकार के मिसयूज को रोकने के लिए कार्यालयों को यह सलाह दी जाती है कि कर्मचारियों के द्वारा जमा किए गए कुछ एयर टिकट्स को रैंडमली एयरलाइंस से एयर ट्रेवल के वास्तविक खर्चे और टिकट पर छपी हुई राशि को वेरीफाई कर लेना चाहिए। LTC की special dispensation scheme के इस ऑर्डर को डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज की video में बस इतना ही। आपने इस video को आखिर तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। नमस्कार।